हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे ये नई यूट्यूब चैनल घूमोगे पर आज मैं आपको अमबाला चाउनी जो की नौर्थ हर्याना का एक बड़ा शहर है इसके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ लोकेशन के बारे में ये करीब दिल्ली से 200 किलोमेटर दूर पड़ेगा और चंडिगर से 50 किलोमेटर दूर पंजाब से सिर्फ 5 किलोमेटर दूर अपने माचल और यूपी से ये 50 किलोमेटर की दूरी पर तो क्या आप घूमना चाहोगे मेरे साथ तो आईए चलिए एक सफर शुरू करते हैं अम्बाला चामनी के प्लेसिज के बारे में केलाश मंदर हथी खाना आप देख सकते हो कि कितना सुन्दर इसका गेट बना हुआ है जिसमें दुवारपाल, जय और विजय के चितर दिखाए गए है और इसका नाम हाथी खाना कैसे पड़ा मुगलों के समय में यहाँ पर आथी बांदे जाते हैं इसी कारण से इसको हाथी खाना मंदर बोला जाता है और यह बहुत ही पुराना और एतिहासिक मंदिर है शिवरात्री और सावन के महीने में तो यहाँ पर रश देखने लाइक बनता है अभी मंदर खुलने का समय नहीं हुआ है लेकिन मैं फिर भी आपको अंदर से दिखा देता है कि यह कितना प्राचिन मंदिर है दोस्तों हम पहुंच गए हैं भूली रीडीमर चर्च अंबाला चाहने आप देख सकते हैं जरे पुछे भी यह आकी बहुत ही इतिहासिक चर्च है यह होली रीडीमर चर्च है जो अठारा सुड़ताली में ब्रिटिच रूलल जब इस्ट इंडिया कंपनी ट्रास्पर वी थी करनाल से अंबाला तो यह बनाई गई थी इसमें दो रूम दिये गए थे ट्रूप्स को जो आजकल डिस्पेंसरी और रीडिंग रूम के रूप में यूज़ के जा रहे हैं अबाला में आउर अंबाला की माल लोड ना दिखो तो क्या देखाब थे अम्बाला में अम्बालोड ये 3 किलो मेटर नंबी है जो जिटी रोड से लेकर पीछे गॉल्फ कलब तक गई है और यहां पे सुबह और शाम सेयर करने का मज़े ही जलागे लाइट लेजिक चलता रहता है और लगता है कि पूरा शहर ही गुंगे है ये सिंट पाल चर्च है जो 1857 में बनी थी लेकिन 1965 की इंडो पार्क वार में इस पर बंबिंग हो गई थी उसके बाद से ये चर्च डैमेज हो गई है और अब ये चर्च हम देख नहीं सकते अलाउड नहीं है क्योंकि एरफोर्स कूल ने अक्वाइर कर लिए है हम आ चुके हैं चावनी के मेन अट्रेक्शन जाप एक डिगी को रेनवाटर हर्वेस्टिंग के दुआरा एक तलाम में बदला गया है और ये एक अच्छा टूरिस्ट प्रेस बना दिया गया है चावनी जील का एक अकरशक में जारा आप लोग देख सकते हैं पूरे केंटोनमेंट बोर्ड का जितना भी वेस्ट वाटर है वो सारा यहां पे आके कठा हो जाता है और वो बोर के थूरूर रेनवाटर हर्वेस्टिंग में यूज़ जाता है अरे वाट कैसे मोटर बोट बना रखी हैं और यह पानी में उतारते हैं और कैसे सारा पानी का कच्रा साफ हो जाता है इन मोटर के दौरा और यह जितना भी पानी आप देख रहे हैं यह बोर वेल के थूरू ग्राउंड वाटर में पहुंझाता है और री चार्ज होके दुबारा से फिर हमारे तीने लाइक पानी बन जाता है जाता है दोस्तो हम आचुके हैं राचें शीव मंदर रानी का तलाब बे आप यहां के बारे में यह पता मशूर है कि चार सो साल पहले यहां चचरोड़ी के राजा रंजी सिंग का राज हुआ करता था यह रियासत महराजा पट्याला के दिन हुआ करती राजा रंजी सिंग की रानी शाही शनान रानी का तलाब के नाम से जाना जाता था रानी प्रती दिन प्राताय सनान के बाद शीव मंदिर में पूजन के लिए आया करती थी इतिहासिक दिनों की यादगार शीव मंदिर रानी का तलाब और ग्याशी माता का मंदिर था इस इतिहासी मंदर की देख रेक सन 1999 से पूरो सादू महात्मा ही किया करते थे 1999 के बाद यह मंदिर का संपूर्ण सेना के अधिन कर दिया गया फोप्रण सेना के अधिन का संपु हेलो दोस्तों मेरा नाम कमल कांथ है आज मैंने आम बाला केंट के आपको कुछ पॉइंट्स दिखाए है वजपन से एक सपना था कि इस खूबसूरत दुनिया को हर एंगल से देखा जाए उसी सपने को साकार करने के लिए आज मैंने यूटूब एक नया चैनल शुरू किया है जिसका नाम है घूमोगे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देना अगर आपको वीडियो नहीं पसंद आया हो तो प्लीज कि मैं वो नेक्स्ट वीडियो में इंप्रूव कर से अच्छा दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई प्लेस को एक्स्प्लोर करते हुए एक नई जगे पर हर एंगल से देखते हुए क्या आप भी गुमना चाओगे मेरे साथ